आज ऐसी रेसिपी आपके लिए लेकर आई हूँ ना, ये रेगुलर सेवइयों से अलग है, क्यों मैं आपको इस रेसिपी में ही बताऊंगी। तो जल्दी से Aromatic Cooking को फॉलो कर लीजिए। फेसबुक पर देख रहे हैं तो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं यहाँ पर वेजिटेबल्स को चॉप कर लूँगी, जैसे कि आलू है, प्याज है, मैंने चॉप कर लिया है एक तरफ। और यहाँ पर देखिए कितना सा अच्छा सा टेस्ट लग रहा है, बट रेगुलर vermicelli नहीं है। एक कढ़ाई ले लेंगे या नॉन स्टिक पैन ले लेंगे, उसमें ऑयल को हीट कर लेना है। साथ ही साथ इसमें मस्टर्ड सीड्स ऐड करने हैं, क्यूमिन सीड्स ऐड करने हैं, इनको हल्का सा भून लेंगे। और यहाँ पर हम ऐड कर रहे हैं इसमें स्लिट की हुई मिर्ची, आप ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। करी पत्ते से बहुत बेहतरीन टेस्ट आता है, तो यहाँ पर हम करी पत्ता इसमें ऐड कर देंगे, इससे तड़का बहुत अच्छा लगता है। साथ ही साथ हम इसमें बारीक कटी हुई प्याज या फिर रफली चॉप प्याज ऐड कर देंगे। आप चाहें तो इसमें चना और दाल भी डाल सकते हैं थोड़ी सी, बट मैंने यहाँ पर नहीं ऐड किया है। इन सबको अच्छे से भून लेंगे और इसी स्टेज पर मैंने ऐड कर दिया है आलू। आप बॉयल पटैटो का यूज़ भी कर सकते हैं और अगर डायबिटिक हैं तो आप इसको स्किप कर दीजिएगा, आप इसके रिप्लेसमेंट में पनीर की क्यूब्स या बाकी वेजिटेबल्स को ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ का आलू लिया है जिसको इस तरह से चॉप कर लिया है। मटर मुझे बहुत पसंद है हर चीज़ में, तो मैं जितनी भी breakfast रेसिपीज़ होती हैं उसमें मटर ऐड कर देती हूँ। तो मैंने आधी कटोरी मटर ऐड कर दिया है यहाँ पर। इसको भून लेंगे। अगर आप कैरेट का यूज़ कर रहे हैं तो कैरेट को भी बारीक चॉप करके इसी स्टेज पर ऐड कर दीजिएगा। लास्ट में हम ऐड करेंगे टमाटर और सब चीज़ों को मिलाकर अच्छे से भून लेंगे पाँच मिनट के लिए। हैवी बॉटम की कढ़ाई लीजिएगा तो ये जल्दी से नहीं लगेगा। तो मेरे पास ये हैवी बॉटम की कढ़ाई नहीं है, लाइट वेट है, तो मैं इसमें इस, इसको अच्छे से स्टिर करती रहूँगी और हल्की आंच पर ढककर सॉल्ट के साथ पका लूँगी थोड़ी देर के लिए। पर मैंने इसी बीच में सोचा मसाले भी ऐड कर देते हैं। बहुत बेसिक मसाला मैंने इसमें वन फोर्थ टी या फिर हाफ़ टी स्पून के अराउंड हल्दी ऐड किया है। जितना कम हल्दी ऐड करेंगे उतना बेहतरीन टेस्ट आएगा। हल्का सा गरम मसाला ऐड कर सकते हैं। मैंने हल्की सी पीली मिर्च पाउडर ऐड किया है और इसको भून लेंगे। आप चाहें तो हल्दी स्किप भी कर सकते हैं, नेचुरल कलर भी इसका बहुत अच्छा आता है। इन सबको अच्छे से भून लेंगे और इस तरह से दो मिनट के लिए भूनने छोड़ दीजिएगा। और अब इस स्टेज पे मैं ऐड कर रही हूँ इसमें पानी, जिससे कि आपकी जो वेजिटेबल्स हैं वो अच्छे से कुक हो जाएं। यहाँ पर देखिए आलू भी अच्छे से कुक हो जाएगा। लगभग पाँच से सात मिनट आपको इसको लगेंगे पकाने में। धीमी से मध्यम आंच पर इसको आप पका लीजिएगा पाँच मिनट के लिए। और जब आध पके आपके आलू हो जाएंगे तब हम आपको बताएंगे नेक्स्ट स्टेप क्या फॉलो करना है। जब तक आप Aromatic Cooking को फॉलो कर लीजिए। ऐसी ही रेगुलर रेसिपीज़ हम आपके लिए ला रहे हैं। ये vermicelli क्यों अलग है ये अभी आपको पता नहीं है, तो यहाँ पर आज हम आपको शेयर करने वाले हैं कि ये क्यों अलग है। तो यहाँ पर देखिए हाफ बॉयल हमारा आलू अभी हो गया है नहीं, हम चेक करेंगे। तो बीच में हमने चेक किया एक बॉयल आने पर यहाँ पर हम आलू को चेक करेंगे तो आलू अभी पका नहीं है, हम इसको थोड़ा सा और पकाएंगे। एटलीस्ट ये सेवेंटी परसेंट तक कुक हो जाएगा तो बेस्ट होगा। यहाँ पर देखिए हमारे आलू अब कितने पक गए हैं, हम अब चेक कर लेते हैं। बट ऑलमोस्ट मॉइस्चर इसका सारा निकल चुका है, एब्जॉर्ब हो चुका है सारी वेजिटेबल्स में। अब हम आलू चेक कर लेंगे तो ऑलमोस्ट ये बिल्कुल तैयार है। तो ज़्यादा पकाना नहीं है, अदरवाइज़ मैश ही हो जाएगा आपका आलू और अच्छी रेसिपी नहीं बन के आएगी। तो यहाँ पर वेजिटेबल्स जितनी ऐड करेंगे उतना बेस्ट है। तो ये राइस सेवइयाँ हैं इसीलिए ये अलग हैं। तो रेगुलर सेवइयाँ तो आप खाते ही हैं, राइस सेवइयों का टेस्ट एकदम अलग आता है। तो ये मैंने यहाँ का ब्रांड है और बेंगलुरु में इसका अपना सेटअप भी है। बहुत अच्छी रेसिपी साउथ इंडियन सर्व करते हैं और इनके अपने मटेरियल भी आते हैं इंस्टेंट कुकिंग के। तो यहाँ पर आज मैं इन्हीं की राइस vermicelli ले रही हूँ और ये बहुत जल्दी बन जाती है, बहुत कम पानी में इसको बना लेते हैं। स्टीम भी हो जाती हैं अगर थोड़ा सा मॉइस्चर है तब भी। तो इस तरह से देखिएगा, इसको तीन से चार मिनट और लगेंगे। हम इस तरह से सारी वेजिटेबल्स के साथ इसको मिक्स कर लेंगे। एज़ पर द टेस्ट आप इसमें नमक ऐड कर लेंगे। आप टेंगी फ्लेवर देने के लिए इसमें लेमन भी ऐड कर सकते हैं लास्ट में, बट मैंने नहीं ऐड किया है। इस तरह से इसको अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर के लिए भून लीजिएगा। और ये बहुत ज़्यादा फ्रेजाइल हो जाती हैं, अगर ज़्यादा पानी पानी ऐड कर देंगे ना तो एकदम से मैशी हो जाएंगी, क्योंकि राइस की हैं और पहले से ही इसकी प्रोसेसिंग हो चुकी है, इसीलिए ईज़िली रेडी हो जाएंगी। तो यहाँ पर इसको भूनने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है, इसको डायरेक्टली आप ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए मैंने आधी कटोरी से भी कम पानी लिया है, बाकी मैं इसको स्टीम में ही पाँच मिनट के लिए पकाऊंगी। यहाँ पे देखिए हमने इसको अच्छे से ढक के रख दिया। एक छोटी कटोरी हमने यहाँ पर vermicelli ली थी जो कि दो लोगों के लिए इनफ हो जाती है। तो यहाँ पे अगर डायबिटीज़ वाले लोगों के लिए आप बना रहे हैं तो बहुत सारी वेजिटेबल्स आपको ऐड करनी पड़ेंगी यहाँ पे। अब आलू को स्किप कर दीजिएगा और बाकी वेट लॉस वाले इसे इंजॉय कर सकते हैं बहुत सारी वेजीज़ के साथ में। एज़ पर द टेस्ट हमने सॉल्ट ऐड कर दिया है और इसको ढककर हम पका लेंगे लगभग पाँच मिनट के लिए। इस तरह से इसको बीच बीच में स्टर करते रहना है। अगर नॉन स्टिक पे बनाना है तो केयरफुली बन जाएगा, बट यहाँ पर हम जब बना रहे हैं स्टील की ज़्यादा हैवी बॉटम कढ़ाई नहीं है, इसलिए हमें बीच बीच में इसको चेक करना पड़ेगा। तो इस तरह से देखिए थोड़ा सा मॉइस्चर है, तो अब लगभग एक या दो मिनट और लगेगा इसको पकाने में। ऑलमोस्ट ये तैयार है। मैं इसी स्टेज पर गैस को बिल्कुल धीमा कर दूंगी और दो मिनट के लिए इसको फिर से रखूँगी ढककर। लास्ट में आप इसको ढककर गैस बंद कर कर दो मिनट के लिए छोड़ दीजिएगा, जिससे कि अच्छे से अरोमा रिलीज़ कर देगी। हमारे सारे Ingredients अच्छे से अरोमा रिलीज़ कर देंगे, जिससे आपकी रेसिपी में बहुत अच्छी खुशबू आएगी, टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। इसी स्टेज पर आप इसमें लेमन ऐड कर सकते हैं और इसे कर्ड के साथ भी सर्व कर सकते हैं, ग्रीन चटनी के साथ भी कर सकते हैं, ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं। तो मैं आज जिस तरह से सर्व कर रही हूँ तो ये मुझे बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पे जनरली upma है और इस तरह की चीज़ें हैं, हलवा है, ये इस तरह से ही सर्व होती है। तो देखिए मैं इस तरह से एक प्लेट ले रही हूँ, इसको इस तरह से सर्व कर रही हूँ। upma की रेसिपी भी मैं कुछ दिन पहले ही मैंने सर्व की है, जो यहाँ पे बहुत ज़्यादा बनाया जाता है, यहाँ के रेस्टोरेंट में भी बनता है, मिलता भी है। तो देखिए हमारी ये vermicelli राइस vermicelli तैयार है, बहुत ही डिलीशियस बनी है, दिखने में जितनी अच्छी है ना उतनी ही बेहतरीन ही खाने में भी लगी। तो जल्दी से सेव कर लीजिए रेसिपी को। Aromatic Cooking को ऐसी ही रेसिपीज़ के लिए फॉलो करना बिल्कुल मत भूलिएगा। लगी अच्छी रेसिपी तो कमेंट कर दीजिएगा, लाइक शेयर करके हमें ज़रूर बताइएगा। एंजॉय।